खगड़िया जिले से खबर आपको बता दें, जहां ट्रेन में लूटपाट मामले में कार्रवाई की गई। रेलवे पुलिस ने छह लोगों को किया गिरफ्तार, लूटा हुआ एक मोबाइल भी किया गया बरामद। बदमाशों ने ट्रेन में एक युवक को मारी थी गोली। कटिहार रेलखंड के इमली स्टेशन के पास हुई थी घटना। यात्री से लूट और गोली मारने के मामले में एक्शन लिया गया। इस वक्त की बड़ी और अहम जानकारी हम आपको दे रहे हैं खगड़िया जिले से, जहां ट्रेन में लूटपाट मामले में कार्रवाई की गई। रेलवे पुलिस ने छह लोगों को गिरफ्तार किया। लूटा हुआ एक मोबाइल फोन भी बरामद किया गया। बदमाशों ने ट्रेन में एक युवक को मारी थी गोली। कटिहार रेलखंड के इमली स्टेशन के पास हुई थी घटना। यात्री से लूट और गोली मारने के मामले में एक्शन लिया गया। तो लूटपाट के इस मामले का पुलिस ने खुलासा कर दिया है। आपको बताते चलें कि खगड़िया जिले में ट्रेन में लूटपाट का एक मामला सामने आया था। रेलवे पुलिस ने छह लोगों को इस पूरे मामले में गिरफ्तार किया था और उनसे लूटा हुआ एक मोबाइल फोन बरामद किया गया। बदमाशों ने ट्रेन में एक युवक को मारी थी गोली। कटिहार रेलखंड के इमली स्टेशन के पास हुई थी घटना। यात्री से लूट और गोली मारने में इस मामले को लेकर एक्शन लिया गया। तो कटिहार रेलखंड के इमली स्टेशन के पास इस वारदात को अंजाम दिया गया था। यात्री से लूट और गोली मारने के मामले में एक्शन लिया गया। ट्रेन में लूटपाट मामले में कार्रवाई की गई। बदमाशों ने ट्रेन में एक युवक को मारी थी गोली। कटिहार रेलखंड के इमली स्टेशन के पास हुई थी घटना। ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे संवाददाता धर्मवीर जुड़ गए हैं। धर्मवीर, देखिए ट्रेन में लूटपाट के मामले का पुलिस ने खुलासा कर दिया है, क्या अपडेट, ज्यादा जानकारी दीजिए।
देखिए पूजा जी, ये घटना जो है सत्रह फरवरी की रात की है, करीब बारह बजे की, कि ट्रेन में स्कॉट गाइड स्कॉट गार्ड जो होता है वो नहीं था। जिस रे, रेल एस पी ने भी इस बात की पुष्टि की है कि स्कॉट गाइड गार्ड जो था वो पहले ही उतर करके इमली से पहले उतर के चली गया था और जिस उसके बाद जो है इस घटना को अंजाम दिया गया था। इस घटना में संलिप्त छह लोगों की गिरफ्तारी अब तक हो चुकी है और एक दो और भी आरोपी हैं जिन पे जो है पुलिस जो है सघन जांच कर रही है।
हम्म बिल्कुल, देखिए पुलिस की ओर से सघन जांच की जा रही है और लूटा हुआ मोबाइल फोन भी बरामद किया गया है। क्या उसको लेकर कोई सबूत आगे कार्रवाई के लिए या अभियान चलाने के लिए पुलिस का हाथ लग पाया?
हाँ, पुलिस उस उसी मोबाइल के थ्रू जो है, पहले तो मोबाइल जो लूटपाट की गई थी उसी मोबाइल के जो है लोकेशन के आधार पर जिसके पास मोबाइल था, जिन्होंने वो खरीदा था एक मोबाइल, उसके उसको पहले पुलिस ने अरेस्ट किया। फिर उसके बाद जो है धीरे धीरे उस चैनल में जितने भी लोग थे, छह लोगों की गिरफ्तारी लगातार की गई है कल आज तक। उसके बाद जो भी इसमें और भी एक दो और भी अभियुक्त हैं उसमें जो साजिश करता है इस तरह के ट्रेन में घटना को अंजाम देने के लिए, वो अब भी पुलिस की गिरफ्त से बाहर है।
हम्म ठीक है, आपका बहुत बहुत शुक्रिया इस तमाम जानकारी के लिए।